हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो बच्चे? सब फाइन, सब मस्त। क्लास स्टार्ट करते हैं। न्यूक्लियाई चैप्टर चल रहा है, न्यूक्लियाई की सीरीज चल रही है, वीडियो पे वीडियो आ रहे हैं। आज की क्लास का टॉपिक है mass defect and binding energy. करें स्टार्ट। सबसे पहले हम मास डिफेक्ट की बात करते हैं। मास डिफेक्ट क्या होता है? तो कहते ये हैं कि मास डिफेक्ट के बारे में कि ये डिफरेंस होता है। डिफरेंस बोलोगे किसका डिफरेंस होता है सर? ये डिफरेंस होता है ऑफ सम ऑफ सुनो ऑल प्रोटॉन्स। ये बेसिकली डिफरेंस होता है बेटा, इसको ऐसे लिखते हैं, लिखते हैं डिफरेंस ऑफ, तो अलग ढंग से लिखते हैं तो ज्यादा समझ में आएगा। ऐसे भी लिख सकता था मैं, बट मैं इसको सही नहीं, ये कहते हैं it is the difference of या बिटवीन एक्चुअल मास या एक्चुअल मास किसका, atom, and predicted mass, and predicted mass. अब बोलो सर ये प्रिडिक्टेड मास क्या है, ये कैसा है सर? तो ये होता है प्रिडिक्टेड मास का कैलकुलेटिंग। प्रिडिक्टेड मास कैसे कैलकुलेट करते हैं बेटा? कैलकुलेटेड, ध्यान देना, कैलकुलेटेड बाय सम ऑफ, अभी समझा रहा हूं, दो मिनट रुक जाओ, all masses of protons and neutron. आप समझो मेरी बात को, इस कहानी को समझना पड़ेगा। एक न्यूक्लियस कैसे बनता है, एक न्यूक्लियस कैसे बनता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से? तो आप इसको ऐसे समझो कि मान लो आपने एक न्यूक्लियस बनाया, का मास आपने capital N, M N, M for mass N, ये हो गया बेटा मास ऑफ न्यूक्लियस, जो न्यूक्लियस तैयार हुआ, ओके, जो भी मिला, कैसे तैयार होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मिलने से। एम पी, ये मान लो क्या ये है आपका मास किसका, ईच प्रोटॉन का, हर एक प्रोटॉन का। एम के नीचे छोटा सा एन, ये एन न्यूक्लियस है जो बना, और ये एम क्या है, ये small N, mass of each nucleon, each sorry neutron. ये एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन का, एक प्रोटॉन का मास है और एक न्यूट्रॉन का मास है। और आपको पता है ना जेड क्या बताता है, जेड जो एटॉमिक नंबर होता है वो क्या बताता है, सभी जानते हो, ये बताता है टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन किसी भी एटम में कितने हैं, इसी को तो कहते हैं एटॉमिक नंबर। और ए क्या बताता है बेटा, जिसे हम मास नंबर कहते हैं, जानते हो ना, लास्ट वीडियो में देखा था ना आपने पहली वीडियो में, ये बताता है टोटल नंबर ऑफ क्या, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन।
तो अब मैं जो आपसे पूछ रहा हूं ये जवाब देना, ये है मास ऑफ सिंगल प्रोटॉन, और टोटल प्रोटॉन कितने होते हैं? इतना के बराबर। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि टोटल मास ऑफ प्रोटॉन कितना हो जाएगा भाई, टोटल मास ऑफ प्रोटॉन कितना हो जाएगा भाई, जरा ये बता दो। तो बोलोगे सर ये हो जाएगा Z into mass of each proton. बोलोगे कैसे हुआ, कैसे हो गया ये, आप बताओ जरा। ये जो है, ये जो है बेटा, ये मास ऑफ एक प्रोटॉन का है, ये तो एक प्रोटॉन का मास है। और कितने प्रोटॉन पाए जाते हैं न्यूक्लियस के अंदर, वो ये होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो आप टोटल कैसे निकालोगे, प्रोटॉन कितने हैं न्यूक्लियस के अंदर, तो एक का मास पता है into number of proton, total mass आ गया प्रोटॉन। उसी तरह मैं आपसे पूछूं कि भाई टोटल मास ऑफ न्यूट्रॉन कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर ये भी बड़ा आसान है, आपने पढ़ाया था कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कैसे पता चलता है, वो भी आपने पढ़ाया था, ए माइनस जेड। जेड क्या बताता है, number of proton. A minus Z क्या बताता है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। ये होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन, ये होता है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। तो sir total mass of neutron पता करना है तो एक का मास आप दे चुके हो, बस उसके साथ नंबर ऑफ न्यूट्रॉन मल्टीप्लाई कर दो, A minus Z into mass of each neutron. समझ में आ गया होगा। आप मेरी बात को ध्यान से सुनो, ध्यान से वीडियो देखो, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये क्या है, जब न्यूक्लियस बन गया तो उसका मास, और ये क्या है, मास ऑफ ईच प्रोटॉन, हर एक प्रोटॉन का मास, हर एक प्रोटॉन का मास। ये क्या है, हर एक न्यूट्रॉन का मास। तो बेटा ये जो मास देख रहे हो ये एक प्रोटॉन का है, एक न्यूट्रॉन का है। मुझे टोटल प्रोटॉन का मास पता करना है तो क्या करेंगे, एक प्रोटॉन का मास और जितने टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं जिसे हम एटॉमिक नंबर कहते हैं, मल्टीप्लाई कर दो। ये है एक न्यूट्रॉन का मास, मुझे टोटल न्यूट्रॉन का मास चाहिए तो एक न्यूट्रॉन का मास पता है, टोटल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन से मल्टीप्लाई, खत्म। अब यहाँ पे मास डिफेक्ट क्या है, बात तो ये उठती है कि ये मास डिफेक्ट क्या है, तो मास डिफेक्ट के बारे में बताया जाता है जिसे हम डेल्टा एम से कहते हैं। ये मास के डिफरेंस से आया तभी तो डेल्टा लगा। किस, किसके डिफरेंस से, जिसने न्यूक्लियस बनाया, किसने बनाया, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ने। पहले इसका टोटल मास लेंगे, total mass of proton plus total mass of neutron. Okay, इसने न्यूक्लियस बनाया माइनस जो न्यूक्लियस बन गया उसका, यही होता है मास डिफेक्ट। यही लिखवाया है लैंग्वेज मैंने, दोबारा मैं फिर पढ़ देता हूं। It is the difference of actual mass of atom and predicted mass. अब ये प्रिडिक्टेड मास क्या होता है? जो सम से निकलता है, किसके? Of all masses of proton and neutron. Total mass of proton plus total mass of neutron. ये दोनों ने जिसने बनाया न्यूक्लियस को, किसने बनाया? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ने, उनका टोटल मास। फिर बनने के बाद जो मास आएगा उसका मास, और डिफरेंस एक नहीं होगा, कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा। वही मास कहां चला जाता है? वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, जो मैं पढ़ाने वाला हूं। तो ये अगर आपसे कोई पूछे कि आखिर मास डिफेक्ट क्या है, तो बोलना मास डिफेक्ट का डिफरेंस होता है। किसके बीच? बच्चों से समझना है तो बताओगे, जिसने बनाया न्यूक्लियस को उसका टोटल मास, अब बनने के बाद जो न्यूक्लियस तैयार हुआ उसके मास। तो किसने बनाया? प्रोटॉन ने बनाया। और किसने बनाया? न्यूट्रॉन ने बनाया। तो टोटल प्रोटॉन का मास प्लस टोटल न्यूट्रॉन का मास, वो कैसे निकालते हैं? एक का mass into number of proton, एक न्यूट्रॉन का mass into total number of neutron minus जो भी बन गया न्यूक्लियस उसके मास का जो डिफरेंस होगा उसको कहेंगे मास डिफेक्ट। यस, ये है टॉपिक। अब इसके बाद इसी में फिर एक टॉपिक आ जाता है बाइंडिंग एनर्जी, जिसे हम बीई लिखते हैं, बी शॉर्ट में बीई। अब लोग पूछते हैं ये बाइंडिंग एनर्जी क्या है, ये बताइए। तो ये जो कहा जाता है it is energy, ये एनर्जी होती है टू सेपरेट, सेपरेट करने में the nucleon. Nucleons का मतलब जानते हो ना, proton and neutron, proton and what? Neutron. आपको पता है न्यूक्लियस के अंदर क्या होते हैं बेटा? न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन, न्यूक्लियस के अंदर होते हैं न्यूट्रॉन। तो इनको आपस में सेपरेट करने के लिए, अलग करने के लिए जो एनर्जी करनी पड़ती है, कहां से सेपरेट करना है? From nucleus. मतलब जो एनर्जी हमें लगानी पड़ेगी, ऐसे समझो न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए, मतलब प्रोटॉन न्यूक्लियस में क्या भरे हुए हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, उन सबको अलग कर देना, चल तू अलग हो, चल भाई अलग, सब अलग अलग हो जा, अलग दूर हो जा, सब भाग जा न्यूक्लियस से। तो उसके लिए मुझे जो एनर्जी जरूरत पड़ेगी, it is energy to separate. आप लिखा है मैंने, it is energy to separate किसको? न्यूक्लियॉन्स को। न्यूक्लियॉन्स का मतलब क्या हो गया? प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। कहां से? न्यूक्लियस से अलग करने के लिए जो भी मुझे एनर्जी लगानी पड़ेगी वही आपकी बाइंडिंग एनर्जी। और वो कितनी होगी सोचो, जितना न्यूक्लियस को बनाने में जाएगा। किसी चीज को तोड़ने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए होती है? जितना आपको उसको बनाने में खर्च करना पड़ता है। तो ये जो जितनी एनर्जी न्यूक्लियस को तैयार करने में हमें लगानी पड़ेगी, वो एनर्जी आएगी कहां से? इसी मास से। जो मास में चेंज आया ना, वही एनर्जी में बदलता है। आखिर ये मास जाता कहां है? यही मास का चेंज तो एनर्जी में बदल गया जिससे न्यूक्लियस बना। और जो एनर्जी बनाने में लगी वही एनर्जी तोड़ने में लगेगी, उसी को कहते हैं बाइंडिंग एनर्जी। अब लोग पूछते हैं कि बाइंडिंग एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, तो आपको मैं तरीका बता देता हूं। जो भी मास में चेंज आया, मास डिफेक्ट, चेंज का मतलब जिसने बनाया वो, अब बनने के बाद जो मास आया उसको सीधे 931.5 से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये बाइंडिंग एनर्जी किसमें आ जाएगी, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लेकिन शर्त है कि ये मास किसमें लेना है, एएमयू में, यानी एटॉमिक मास यूनिट। तो अगर आपने बाइंडिंग एनर्जी निकालना है बेटा, ध्यान से देखना, अगर आपको बाइंडिंग एनर्जी निकालना है कि सर मुझे बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है, सर मुझे बाइंडिंग एनर्जी पता करना है, तो बाइंडिंग एनर्जी पता करने का मैं आपको तरीका बता दूं बेटा। बाइंडिंग एनर्जी कैसे पता करते हैं? बाइंडिंग एनर्जी का मतलब होता है जो एनर्जी की जरूरत पड़ती है न्यूक्लियंस को अलग करने के लिए, कहां से, न्यूक्लियस से, न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए, that is called binding energy. और बाइंडिंग एनर्जी होगी कितना, जितना बनाने में लगेगा न्यूक्लियस को। तो बनाने वाली एनर्जी कैसे पता चलती है? जो मास में चेंज आया। कौन सा चेंज? जिसने बनाया का मास और जो बन गया उसके मास में जो चेंज आया, उस मास के चेंज को ही वही मास एनर्जी में बदल जाता है। और अगर ये मास एएमयू में ले रहे हैं तो मैंने पिछले लेक्चर में पढ़ाया था कि एक एएमयू हमें 931.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी देता है। तो इतना एएमयू कितना एनर्जी रिलीज करेगा, सीधे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है तो पहले मास डिफेक्ट निकालना पड़ेगा, फिर बाइंडिंग एनर्जी निकालनी पड़ेगी, इसको ध्यान रखिए। अब बाइंडिंग एनर्जी निकालने के बाद इसमें एक और चीज मैं आपको पढ़ा दूं, मास डिफेक्ट तो समझ में आ गया। अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं, एक आता है बाइंडिंग एनर्जी निकालो। देखो कैसे कैसे चीज पूछता है। बाइंडिंग एनर्जी निकालो पर न्यूक्लियॉन, तो आपने बाइंडिंग एनर्जी निकाल दिया ना, ऐसे मास डिफेक्ट निकाल कर सीधे ऐसे मल्टीप्लाई कर दोगे। अब बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पूछे तो इसी को कहते हैं एवरेज बाइंडिंग एनर्जी। तो इसको क्या करना है ये निकालने के लिए, अगर आपको बाइंडिंग एनर्जी फिर निकालनी है बट पर न्यूक्लियॉन यानी एवरेज निकालनी है, तो क्या करोगे, जो बाइंडिंग एनर्जी निकाला ना आपने वो लिख दो और उसको सीधे मास नंबर से डिवाइड कर दो। ये हो गया बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। तो अगर पूछा बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकालो तो बाइंडिंग एनर्जी निकाल करके बेटा उसको सीधे मास नंबर से डिवाइड कर दो। ये है binding energy, binding energy per nucleon, ये है मास। अब मैं इस पे दो छोटे-छोटे सवाल करा दूं ताकि आपका टॉपिक क्लियर हो जाए। जैसे एक एग्जांपल आया, देखो एग्जांपल क्या है, जरा ध्यान से सुनना बेटा। पूछा है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकालिए, पूछा है फाइंड, तो कैसा सवाल आता है पेपर में, find binding energy per nucleon. हाँ बोलोगे सर अच्छा बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन बोल रहे हो ना, यानी आप कौन सी एनर्जी पूछ रहे हो हमसे, आप हमसे एवरेज बाइंडिंग एनर्जी पूछ रहे हो।
किसके लिए ये भी सुन लो। और अल्फा पार्टिकल, अल्फा आपको मैं बता दूं बेटा, अल्फा पार्टिकल का मास नंबर हीलियम जैसा होता है, हीलियम के बराबर होता है अल्फा पार्टिकल का, सब याद रखना। If mass defect, अगर मास डिफेक्ट कितना है वो ध्यान दो बेटा। अगर आपसे बोल दिया कि मास डिफेक्ट कितना है, आप ध्यान से देखिए, मास डिफेक्ट यानी कि डेल्टा एम, उसकी वैल्यू यहां निकालने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट गिवन है 0.0292 यू। यू का मतलब क्या होता है बेटा? एटॉमिक मास यूनिट। ओके दिया। तो बोलोगे सर बस इतनी सी बात है, सर कौन सा बड़ा कमाल है इसमें सर? सबसे पहले आप बाइंडिंग एनर्जी निकालो सर, मैंने कहा हाँ निकालूंगा। क्या करेंगे बेटा, मास डिफेक्ट ही रखा है, सीधे इसको 931.5 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ये एनर्जी आ जाएगी। ये कैसे आता है आपको अच्छे से पता है ना? पता है ना, एक म्यू इतनी एनर्जी रिलीज करता है तो इतना एनर्जी, इतने एनर्जी, इतने मास के चेंज से, इतना एमयू से कितना एनर्जी रिलीज होगी, मल्टीप्लाई कर देंगे। बट आपसे पूछा है बाइंडिंग एनर्जी, चलो अभी और निकालते हैं, पर इसकी वैल्यू रख देते हैं। चलो बेटा 0.0292 इंटू कितना, 931 पॉइंट। पर आपसे पूछा है average binding energy, binding energy per nucleon, वही एवरेज बाइंडिंग एनर्जी। तो अगर आपसे बाइंडिंग एनर्जी एवरेज पूछ दिया है, बड़ा सिंपल काम करेंगे बेटा, जो भी बाइंडिंग एनर्जी निकली है उसको सीधे मास नंबर से डिवाइड कर देंगे। फॉर्मूला मैंने पढ़ाया था दो मिनट पहले, जो भी बाइंडिंग एनर्जी आई है 0.0292 इंटू 931.5, और मास नंबर मैंने बताया ना हीलियम का 4 होता है, और यूनिट वही रहेगी, एनर्जी है तो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगी, लेकिन पर न्यूक्लियॉन आ जाएगा क्योंकि ये बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है एवरेज। एकदम सिंपल सा सवाल, इस पे बाइंडिंग एनर्जी पे या एवरेज बाइंडिंग। अब इस पे दो तरह के क्वेश्चंस आते हैं, एक तो मैंने करा दिया, अब मैं एक और लास्ट क्वेश्चन कराता हूं। देखो बाइंडिंग एनर्जी पे ही करा रहा हूं बेटा, ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छा सवाल करा रहा हूं। पेपर में फिर आया फाइंड, वही मैं पूछूंगा बार बार, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, बार बार एक ही चीज पूछ रहा हूं, यानी कि कितनी बार बताऊं मैं, एवरेज बाइंडिंग एनर्जी पूछ रहा हूं। किसका? किसी ना किसी अल्फा का था, यहां पूछा है नियॉन का, नियॉन मास नंबर 20 है और चार्ज नंबर कितना है, 10 है। और क्या क्या चीज गिवन है बेटा, इसका मास गिवन है नियॉन का, और आपको कई बार बता चुका हूं कि मास किसमें देगा, ए एम यू में देगा, केजी में तो बिल्कुल नहीं देगा बेटा। मास गिवन है 19.99237 यू, ये किसका मास दे दिया, उस नियॉन का, उस एटम का न्यूक्लियस। उसके बाद क्या दिया है, मास, ध्यान से देखो, मास दिया है वन एच वन लिखा है, ऐसे लिख देता है वन एच वन, क्या लिख देता है बेटा, वन एच वन।
राइट, वन एच वन दे दिया है बेटा। वन एच वन का मतलब वही होता है प्रोटॉन, यस, क्योंकि हाइड्रोजन कभी कभी हाइड्रोजन का मास दे देगा, समझ जाना प्रोटॉन ही दिया है, कंफ्यूज मत होना, लिखेगा हाइड्रोजन बट आप क्या समझोगे प्रोटॉन। इसका मास है 1.007825, ओके, इसका मास था 992397 था, एक 9 भी था, इसका है यू, सबका मास दे देगा, ये दिया दिया तो हाइड्रोजन लिखेगा बट आप कंफ्यूज मत होना, ये प्रोटॉन ही है। फिर मास किसका दिया है, ऐसे लिखा है, तो आप समझ गए ऐसे लिखने का मतलब मास नंबर है, चार्ज नंबर नहीं तो न्यूट्रॉन ही होगा, न्यूट्रॉन के बाद तो चार्ज होता नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है चार्ज नंबर है। इसका मास दिया हुआ है 1.00865, ऐसे कुछ दे देगा 1.00865 या 8665, कुछ वैल्यू होती है वो ये दे देता। तो तीन चीज का मास दिया है, जो न्यूक्लियस इसका बना वो मास दिया है, हाइड्रोजन यानी प्रोटॉन का मास दिया है, न्यूट्रॉन या न्यूट्रॉन का मास, ठीक है, और ये पूछा है। तो सबसे पहले पिछले सवाल में क्या था बेटा, पिछले सवाल में मास डिफेक्ट दे रखा था अल्फा वाले ने, यहाँ थोड़ा निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले बताओ ये जो नियॉन लिखा है और ऊपर 20 है नीचे 10 है, तो ये क्लियर हो गया कि सर मास नंबर, इसका चार्ज नंबर 10 है और मास नंबर 20 है। सबसे पहले मास डिफेक्ट निकालेंगे। कैसे मास डिफेक्ट निकालते हैं, फॉर्मूला पता है, टोटल मास ऑफ प्रोटॉन कैसे निकालता है, अभी पढ़ाया था ना मैंने फॉर्मूला 2 मिनट पहले, mass of each proton into atomic number plus total mass of neutron, number of neutron into mass of each neutron minus mass of neon, जो भी बात तो निकालते हैं, है ना, total mass of proton and neutron minus mass of जो भी न्यूक्लियस बना। अब आपका काम है सिर्फ वैल्यू रखना, तो वैल्यू रख दो। Z कितना है बेटा 10, मास ऑफ ईच प्रोटॉन रखो, प्रोटॉन प्रोटॉन ये रहा 1.007825 plus A minus Z, 20 minus 10, 10 ही आया, A minus Z 20 minus 10 into mass of each neutron, ये दे रखा है 1.00866 माइनस, अब वो जिस जो, जो बना आपने क्या बनाया था, आपने नियॉन बनाया था ना, व्हाट इज दिस, ये नियॉन है ना, बड़ा सा वो क्या है, ये नियॉन है ना, है ना, तो जो आपने बनाया वो क्या था, आपने जो बनाया वो क्या था, ये क्या है, ये मैंने ई छोटा सा लिख दिया, आप कंफ्यूज हो जाओगे ना, ई छोटा सा क्यों लिखा सर ने, ये क्या है, व्हाट इज दिस, नियॉन, ये क्या है बेटा, नियॉन, याद रखना दिस इज नियॉन। तो अब बताओ बेटा मास ऑफ नियॉन कितना मास ऑफ नियॉन है, दे रखा है 19.992397, ओके, ये पूरा का पूरा मास आ गया। इसमें आएगा, ये यू में आएगा। यू का मतलब क्या होता है? एटॉमिक मास यूनिट। जब इसको सॉल्व करोगे आप तो एक कुछ वैल्यू आएगी इसकी, यही शायद वैल्यू आती है 0.1725 के आसपास 03, इतना यू आ गया। यू का मतलब क्या हो गया बेटा? इतना एटॉमिक मास यूनिट। ये मास डिफेक्ट आ गया। मास डिफेक्ट पिछले वाले में दे रखा था, यहां हमें निकालना पड़ा, बस इतना सा फर्क है। कैसे मास डिफेक्ट निकालते हैं ये तो नहीं भूले हो। Total mass of proton, total mass of neutron minus mass of जो भी न्यूक्लियस है, नियॉन है तो नियॉन, जो भी होगा, नाइट्रोजन नाइट्रोजन जो भी। हाइड्रोजन की जगह पे प्रोटॉन लिखेगा, प्रोटॉन हाइड्रोजन एक ही होता है। सॉल्व करके निकाल दिया। आपने क्या निकालना है? आपने तो निकालना है बाइंडिंग एनर्जी। तो सबसे पहले बाइंडिंग एनर्जी निकालते हैं। बाइंडिंग एनर्जी कैसे निकालेंगे? जो भी मास डिफेक्ट आया उसको सीधे हम 931.5 से मल्टीप्लाई, बस जितना आया मास डिफेक्ट वो आप वैल्यू रख दोगे। मास डिफेक्ट कितना आया बेटा? 0.172503 इंटू कितना? 931.5, ये आ गया ये मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये क्या आ गया बेटा? ये आ गया आपका बाइंडिंग एनर्जी। क्या आ रहा है ये? Binding energy. जब इसको सॉल्व करोगे तो अप्रॉक्स 160.69 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये आ गई आपकी बाइंडिंग एनर्जी आ गई। और आपको बाइंडिंग एनर्जी थोड़ी निकालना है, आपको तो निकालना है एवरेज बाइंडिंग एनर्जी। तो बोलोगे सर उसका फॉर्मूला आपने पढ़ा ही रखा है, कैसे निकालते हैं बेटा? जो भी बाइंडिंग एनर्जी निकली है उसको मास नंबर से डिवाइड कर दो, बस। क्या है? 160.160 है, 160 देखो 0.69 अपॉन कितना मास नंबर है इसका भाई? मास नंबर 20। सॉल्व करोगे तो करीब करीब 8.03 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर न्यूक्लियॉन, क्योंकि ये पर न्यूक्लियॉन क्यों लगता है पता है ना आपको? इसलिए क्योंकि ये एवरेज बाइंडिंग। पिछले सवाल में और इसमें यह फर्क है, पिछले सवाल में ये मास डिफेक्ट जो था वो ऑलरेडी गिवन था, यहां इतना हमें काम फॉर्मूले से मास डिफेक्ट निकालना पड़ा, और उसके बाद फिर तो वही पुरानी कहानी, इतना थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम बढ़ गया। पिछले सवाल में अल्फा पार्टिकल में ये मास डिफेक्ट गिवन था बस। तो बेटा इस तरह हमने आज आपके लिए इस वीडियो में mass defect sorry and binding energy पूरा अच्छे से पढ़ा, कंप्लीट कर दिया। हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे बेटा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना, आगे भी शेयर करो, मैं हर वीडियो में बोलता हूं क्योंकि पेपर्स आ रहे हैं, आपके फ्रेंड्स वगैरह उन्हें भी दे दो, बहुत फायदा होगा। बहुत जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care, enjoy life and enjoy study. Good bye.